Everyone welcome back to our channel. तो अभी जो आप कॉफ़ी मग देख रहे हैं, बिल्कुल खाने लायक yummy yummy tasty tasty coffee mug है। तो चलिए इसको देख लेते हैं बनाने कैसे बनता है, बट उसके पहले ये फनी और अच्छा मोमेंट देख लीजिए।
ये पोस्ट नहीं होगा।
ये पोस्ट होगा।
वीडियो ऑफ़ करो।
क्या क्या कैसा लग रहा बता ही नहीं पहले तुम।
अच्छा है।
अच्छा है? ऐसे कैसे बोली? आपसे बनेगा ही नहीं कुछ। हाँ।
अच्छा है मतलब बेस्ट सुपर डिलीशियस एवरीथिंग.
नहीं नहीं तुम बोल रही हो तुम इतरा रही हो नहीं बनेगा।
Heaven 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 heaven.
नहीं नहीं बनेगा आपसे नहीं बनाऊँगी। हाँ तुम बोली इसीलिए ना बना है। अब नहीं बनेगा। नहीं बनाऊ ना।
नहीं बनाओ।
पक्का।
आप सब जो देख रहे हो वो आप लोग भी बनाओ। बहुत अच्छा है। गिव अ ट्राई वंस।
तो आपने देखा कि बच्चे कितना एंजॉय करके इसे खा रहे हैं, उनको मज़ा आ रहा है खाने में। तो सबसे पहले चलिए जल्दी से जल्दी इसके लिए क्रीम बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है फ्रेश क्रीम। इसको अच्छे से हम लोग बीटर की सहायता से बीट करेंगे, यानी कि इसको अच्छे से हम लोग फेंटेंगे। यहाँ पे हम लोग को इसे इतना फेंटना है ताकि ये थोड़ा सा फ्लफी हो जाए। और अभी गर्मी का मौसम है तो इसको चिल करना होगा, नहीं तो इसके नीचे बर्फ़ वाले बर्तन रख लीजिए, उसके बाद इसको बीट कीजिए तो बहुत ही अच्छे से ये फॉर्म हो जाता है, लाइट हो जाता है। इसके बाद इसमें ना पिसा हुआ चीनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, क्योंकि जो फ्रेश क्रीम होता है ना उसका अपना कोई भी टेस्ट नहीं होता है। तो आपको जितना मीठा रखना है उस हिसाब से इसमें चीनी ऐड कर लीजिए, लेकिन एक बार में ऐड नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कीजिए ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें क्या करना है कि आपको एक चम्मच कॉफ़ी और इसके साथ ही साथ थोड़ा सा चॉकलेट मिक्स करके साथ में वनीला एसेंस या चॉकलेट एसेंस डाल के अच्छे से बीट करके उसको फ्रिज में सेट होने के लिए रख दीजिए।
हम बताते हैं हम आपको फिर। हाँ ठीक।
तो जब तक वो सेट हो रहा है यहाँ पे हम लोग और काम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने डार्क कंपाउंड और मिल्क कंपाउंड दोनों को लिया है और दोनों को लेने के बाद ना अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा से फ्लोई हो गया। अगर आपका ये मिक्सर फ्लोई नहीं हो रहा तो इसमें आप टेस्टलेस जो होता है ना, बिना टेस्ट का, रिफाइन ऑयल बिना फ्लेवर का, वो इसमें थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, तो अच्छा होगा, लिक्विड फ्लो अच्छा बनेगा आपका चॉकलेट। अब मैंने यहाँ लिया है पेपर का ग्लास। ये नॉर्मली जैसे होता है ना, आ, पेप्सी वगैरह पीने के लिए शादी पार्टी वगैरह में आती है, वो वाली ये ग्लास है। तो इसको अच्छे से मैंने ले लिया, आप देख रहे हैं इसका ऊपर वाले पार्ट को अच्छे से मैंने कट कर लिया है। ये बहुत बड़ा हो रहा था, ग्लास के जैसा था, तो छोटा साइज़ को बनाया, मेरे पास यही था, आपके पास छोटा साइज़ का हो तो चलेगा। तो इसको अच्छे से दो से चार कोट करके मैंने इस पर चॉकलेट को अप्लाई कर लिया है और इवन करने की कोशिश करना, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। हाँ, और कॉर्नर कॉर्नर पे ना आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि वहाँ का जो लेयर होती है ना कॉर्नर वाली, वो पतली आपको नहीं रखनी है। आप जब भी इस पर चॉकलेट अप्लाई करो तो हल्के से स्टार्टिंग वाले जो कॉर्नर साइड्स होते हैं ना कभी भी, तो वहाँ पे थोड़ा सा आ, मोटा करना, लेयर हार्ड करना वहाँ पे, ताकि जब उसको ओपन करोगे ना तो वो टूटेगा नहीं। पिनाटा केक वगैरह में भी वैसे ही करना पड़ता है। और जब आप इसे डिमोल्ड करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से वो निकलेगा। अब क्या करना है, यहाँ मैंने एक प्लास्टिक सीट लिया है और उस पर इस टाइप से मैं हैंडल बना रही हूँ, ड्रॉ कर रही हूँ, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। यहाँ पे आप जैसे चाहे अपना मन के अनुसार हैंडल ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हैंडल ड्रॉ किया और इनको फ्रिज में सेट करने के लिए मैंने रख दिया था। तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से ये सेट हो गया, आप देख सकते हो। और हल्का सा मैं नेल के सहायता से ना ऊपर साइड से पेपर को यहाँ पे मैं कट करी हूँ और आप देख रहे होंगे कि बहुत ही आसानी से हमारा जो ये मोल्ड है चॉकलेट का वो बाहर आ रहा है, कप वाला बहुत ही आसानी से निकल आया है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अरे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, कहीं से कोई ब्रेक नहीं हुआ, टूटा नहीं है, आप देख सकते हैं। तो बस इसका बेस्ट पार्ट यही है कि जब आप चॉकलेट इस पर डालें तो बड़ी अच्छा सी इवनली निकल कर डालें। और यहाँ पे मैंने क्या किया, थाली को थोड़ा सा गर्म कर लिया है ताकि ऊपर वाला जो लेयर है ना एकदम इवन हो जाए। तो उसको थोड़ा सा मैं यहाँ पे उसको उल्टा करके सेट करी हूँ ताकि ऊपर वाला जो पार्ट है ना एकदम इवन बराबर हो जाए, अगर कुछ ऊपर नीचे हुआ हो तो। अब यहाँ पे जो मैंने हैंडल बनाया था ना तो उसको ले लेना है और उसको यहाँ चिपकाना है, तो उसके लिए भी सेम वही मेथड करना है। तो थाली को एक बार हम लोग नॉर्मल गर्म करेंगे ना तो वो अच्छे से सेट हो जाता है, क्योंकि गर्मी का मौसम है, बहुत जल्दी थाली ठंडा नहीं हुआ है। तो इस हिसाब से आप देख सकते हो हैंडल बहुत ही अच्छा से सेट हो गया चॉकलेट में, फटाफट, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगा और बहुत ही अच्छे से ये सेट हो गया। मैंने सोचा नहीं था कि इतना आसानी से और इतना अच्छा से ये बनेगा। बच्चों ने डिमांड किया तो सोचा कि चलो कुछ मीठा बनाऊँ, लेकिन कुछ अलग तरीक़ा से बनाऊँ ताकि उनको एक्साइटिंग लगे, अच्छा सा लगे कुछ। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच क्या किया ना, जो क्रीम बनाया था कॉफ़ी और चॉकलेट वाली, उसे डाल दिया। और यहाँ पे कुछ ब्रेड मतलब मेरे पास बचे हुए थे केक, तो उसको अच्छे से मैंने क्रम्स कर लिया और उसको डाल रही हूँ इसके बीचों बीच में। और हाँ, यहाँ पे मैं इसको शुगर सिरप डालना भूल गई थी, आप चाहे तो डाल दीजिएगा, नहीं तो आप कॉफ़ी ही बना के यहाँ पे थोड़ा सा पोर कर लीजिएगा उस, क्योंकि ये जो पाउडर है वो हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। अब इसके ऊपर से भी हम लोग दो से तीन चम्मच जो क्रीम है वो डाल सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे जो कॉफ़ी हम लोग फेन वाली झाग वाली बनाते हैं ना, उसे भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं।
तो इस तरह से हमारा ये कॉफ़ी मग हो गया है रेडी। और यहाँ पे मैं ना हार्ट शेप बनाई हूँ, एक ब्लैंक हार्ट है और एक कंप्लीट हार्ट है तो उसको अच्छे से मैं सेप कर रही हूँ ताकि इसको डेकोरेट कर सकूँ, ताकि लगे ना आजकल चलता है ना कॉफ़ी को ऊपर से अच्छे से डेकोरेट करके खाने पीने के लिए। तो मैं सोची थी वैसे कुछ डिज़ाइन करूँ। तो इस तरह से एक मग में मैंने प्योर वो जो हार्ट वाला था वो कंप्लीट वो डाल दिया और एक बार मैं दिखा दे रही हूँ आपको यहाँ पे कैसा है और कैसा लुक आया है। तो ये देख लीजिए। तो ये कुछ इस तरह से लुक आया है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ ना, इसके अंदर और थोड़ी सी कलाकारी कर ले रही हूँ, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो यहाँ पे चॉकलेट से मैंने हार्ट तो बनाया ही था, साथ ही साथ इसको वाइट कलर से जो सिंपल हार्ट बनाया था उसको वाइट कलर से कोटेड कर रही हूँ और नॉर्मल वाले को फिल कर दिया। तो कुछ इस तरह से डेकोरेशन मैंने किया है और छोटे छोटे हर्ट भी मैंने बना दिया है चारों तरफ। तो आप अपनी मन चाहे जो भी आपको समझ में आए वैसा कुछ डेकोरेट कर लीजिएगा, समथिंग स्पेशल। तो मैं बच्चों के लिए बना रही थी और काफ़ी दिन भर उनके साथ इधर उधर इधर उधर बहुत सारा आजकल टेंशन हो जाता है क्योंकि छुट्टियाँ चल रही थी ना इस वजह से। तो स्कूल तो अभी दो दिन हुए खुले हुए, तो उसी बीच में मैंने उनको खुश करने के लिए बनाया था। और इसके साथ ही साथ इस पर मैंने जो कुपी में डाल के रखा था ना चॉकलेट, उसी से इस पर लिख दिया है कॉफ़ी। तो कुछ लुक ना बड़ी यमी यमी वाला अच्छा अच्छा सा फीलिंग्स आ रहा है। तो आप इसको और अच्छे से फिनिशिंग कर सकते हो। मैं तो बस दिमाग में आ रहा था कि कुछ ऐसा कर दूँ, कुछ ऐसा, इसलिए ऐसा किया। तो एक पे स्माइली फेस बना दिया और एक पे कॉफ़ी लिख दिया। तो आपको ये कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है, हेल्पफुल है और टेस्टी यमी लग रही है तो प्लीज़ कमेंट में यमी लिखना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप इसे यूट्यूब पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल, अगर वीडियो हमारी पसंद आई है तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे पेज को फॉलो कीजिए और लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। तो कैसा लगा आपको एडिबल ये चॉकलेट कॉफ़ी मग? तो अगर आपको पसंद है तो लाइक।